नमस्कार दोस्तों इन्फार्मेशन बिद पीके पर सभी सहारा पेड़ित जमा करता हूं बस सम्मानित कार्य करता हूं का हार्दिक स्वागत करता हूं बंदन अभिनंदन करता हूं दोस्तों सहारा रिफन्ड पोर्टल से आपके लिए काफी बड़ी खुसखबरी निकल कर आ चुकी है जैसा कि हम सभी सहारा पेड़ित कई वरसों से अपने भुक्तान को लेकर काफी दिनों से परिसान है तो अब हम लोगों को परिसान होने की जरूरर नहीं है तो आईए देखते हैं क्या सहारा पोर्टल से खबर निकल कर आई हुई है तो दोस्तों काफी इंपोर्टेंट वीडियो रहने वाला है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज हमारे यूटोब चैनल को अवस्य सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें वीडियो को स्किप नहीं करना है वीडियो को लाट तक देखना है तो हम आपका किमती समय ना बेस्ट करते हुए सीधा वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं दोस्तों सहारा बंधू जैसा कि हम सभी लोग जानते ही हैं सहारा पोर्टल को आये हुए एक वर्ष से जादा हो गया है लेकिन अभी तक किसी का भी भुकतान नहीं हुआ है फर्ष फेज में नाममात्र के लोगों को 10,000 रुपिया पोर्टल के माद्धिम से दिया गया था बाकि भुकतान नहीं किया गया तो इसी के मद्ध नजर रखते हुए सहारा पोर्टल पर काफी बड़ा बदलाव हो गया है काफी दिन से ये खबर निकल कर आ रही है तो मैंने सोचा आज इसका भी वीडियो बनाया जाए तो सहारा पोर्टल में काफी बड़ा अपडेट किया गया है काफी बड़ा बदलाव किया गया है कि पोर्टल के माध्यम से अब निवेशकों को पच हजार से उपर आपका भुक्तान फसा हुआ है आपका पैसा सहारा की किसी भी सोसाइटी में पच्छास हजार से उपर जमा है और आपका भुक्तान अभी तक नहीं मिला है तो पोर्टल का कहना है कि पच्छास हजार तक आप भुक्तान एक बार में पा सकते हैं पहले भुक्ता मिलता था मात्र 10,000 रुपिया फश्ट फेज में अच्छा आप लोग एक ये कमेंट में बताईए कि आपको अभी तक किसी को 50,000 रुपिया का पॉर्टल के माध्यन से क्या मिला है 10-20 दिनों के अंदर अगर मिला हो तो नीचे कमेंट सेक्षन में जरूर अपना कमेंट बताए और ये तो बात हो गई सहारा पॉर्टल की कि जिनका 50,000 से उपर है उनको 50,000 रुपिय तक का भुक्तान एक ही बार में किया जाएगा और बागी 50,000 से जिनका कम है जिसका 20,000 है 10,000 है 45,000 है 48,000 है उनको उसके हिसाब से भुक्तान किया जाएगा लेकिन अब बात आती है दूसरी और खुसखबरी की कि माननी सुप्रिम कोर्ट ने भी काफी बड़ी खुसखबरी की राहत दी है हम लोगों को जो आप लोग देखिएगा ओन स्क्रीन है देखिएगा स्क्रीन सोट है 10,000 करोड जमा करने के लिए सहारा समूह पर संपत्ती बेचने पर रोंक नहीं किसने कहा है माननी सुप्रिम कोर्ट ने कहा है कि 10,000 करोड रुपए जमा करने के लिए सहारा समूफ पर किसी भी प्रकार की रोक नहीं है चाहें जिस प्रकार से अपनी प्रापर्टी को बेचे संपत्ती को बेचे और 10,000 करोड रुपए जमा करे सुप्रिम कोर्ट ने बिक्री योगी संपत्यों की सूची मांगी नई दिली सुप्रिम कोर्ट ने सेवी के पास 10,000 करोड रुपए जमा ना करने पर सहारा गुरुप से जवाब मांगा है सुप्रिम कोर्ट ने सेवी के पास 10,000 करोड रुपए जमा ना करने पर सहारा गुरुप से जवाब मांगा है कि आप भाई हमें जवाब दीजिए आपने 10,000 करोड रुपए क्यों नहीं जमा किये इसका क्या जवाब है इसके पीछे का क्या रीजन है वो इसने सुप्रिम कोड ने सहारा गुरुप से सीधा मांगा जवाब है मंगलवार को सुनवाई के दोरान जेश्टिस संजीब खन्ना जेश्टिस बेला त्रिवेदी और जेश्टिस इम्यम सुदेश की पीठ ने कहा सहारा समू पर संपत्ती बेचने पर रोक नहीं है समू संपत्ती बेचकर पैसे जमा कर सकती थी दस साल से ज़दा गुजर चुके हैं आपने अभी तक पैसा जमा नहीं किया है सेवी बचे हुए दस हजार करोड रुपए मांग रही है आप बताएं कि इसका इंतिजाम कैसे करेंगे कोर्ट ने सहारा को उन संपत्यों की लिष्ट संपने को भी कहा है कोर्ट ने ये भी कहा है उन संपत्यों की लिष्ट भाई हमको बना कर दीजिये जो बिक्री योग हैं जिनें बेचकर इस पैसे को लुटाया जाएगा यानि कि जुटाया जाएगा सोरी जिनें बेचकर इन पैसों को जुटाया जाएगा सहारा ने 5 सितंबर तक सीर्ज अदालत को ये सूची सोपने की बात कही है दर असल 2012 में सुप्रिम कोर्ट ने एक फैसले में सहारा को 25,000 करोड रुपए सेवी के पास जमा करने का आदेस दिया था सुप्रिम कोर्ट ने एक फैसले में सहारा को 25,000 करोड रुपए सेवी के पास जमा करने को आदेश दिया था इस में से सहारा ने 15,000 करोड रुपए जमा कर दिये थे सहारा ने जो है 15,000 करोड रुपए जमा किये थे 25,000 में से तो वाकि उसी में से बचे हुए जो 10,000 करोड रुपए हैं वही सहारा की तरफ से पेस हुए बकील कपिल सिब्बल ने कहा कि कमपनी को बचे हुए पैसों की भरपाई करने के लिए प्रोपर्टीज को बेचने का सही मौका नहीं मिला इस पर कोर्ट ने कहा कि यह कहना है गलत कमपनी को पर्याप्त मौके मिले सहारा कमपनी को मौके काफी मिले लेकिन उसने बेचा ही नहीं यह बात गलत कह रहा है सहारा कह रही है तलाग के खिलाब तीन दसक लड़ी महिला सीर्ज कोर्ट बोला कुर्टा ये तो खबर अलग की है तो सहारा ने कहा कि हमें ऐसे कोई चांस ही नहीं मिले ऐसे कोई मौके ही नहीं मिले जिससे हम सहारा की प्रापर्टी को अच्छे तरह से बेचते हैं तो सुप्रीम कोर्ड ने कहा ये आप गलत कह रहा हैं कि आपको मौके नहीं मिले कई बार मौके मिले लेकिन आपने प्रॉपर्टी को बेचा ही नहीं तो इससे ये दोस्तों निकल कर आ रहा है कि सहारा पहले तो 10,000 करोड रुपए का इंतिजाम बनाएगी यानि कि 10,000 करोड रुपए तक की प्रॉपर्टी को बेच कर सेवी के अकाउंट में जमा करेगी फिर 10,000 करोड रुपए से बुक्तान होगा उसके बाद में निवेसको का बुक्तान 10,000 करोड रुपए में थोड़ी नहों पाएगा और जो बाकी बचेगा उसकी भी प्रॉपर्टी पर सेलिंग लगेगी अंदाज में तो यही है कि बिना सेलिंग किये हुए सहारा का पैसा कभी भी रिटर्न नहीं हो सकता है अब हो चाहें जिस परकार से चाहें और होगा भी वही लगबग लगबग बैंक के माद्धिम से यहीं कि ब्रांच खोल कर ही पैसा दिया जाने का निश्चे लगातार बनाये जा रहा है जैसे ही खबर आएगी तो हम आप सभी को तुरंट चैनल के माद्धिम से प्रोवाइड जरूर करेंगे तो मिलते हैं फिर नेश्ट नए वीडियो में तक तक के लिए जैहिंद नमस्कार दोस्तों जैजवान जैकिसान